Hello friends, welcome to Studybuzz. जैसे कि आपको पता है कि अगर आपको एक टॉप MBA कॉलेज में एडमिशन लेना है, जैसे आईएम्स हो गए या एफएमएस हो गया, एसपी जैन हो गया, दिल्ली यूनिवर्सिटी हो गया या फिर और भी बहुत सारे कॉलेजेस, तो उसके लिए आपको एग्जाम देना पड़ता है CAT का। इसके साथ ही नॉन CAT एग्जाम्स भी होते हैं जिसके थ्रू आप एक टॉप MBA कॉलेज में जा सकते हो, जैसे जैट का एग्जाम हो गया, एनमैट हो गया, स्नैप हो गया, देन आपका सीमैट का पेपर होता है, टिसनेट का पेपर होता है, सीईटी का पेपर होता है। तो इन सभी एग्जाम्स की preparation कैसे करनी चाहिए, अभी आपके पास वन ईयर का टाइम है, तो इस पूरे साल में क्या आपकी पूरी की पूरी preparation स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्या आपको topics पढ़ने हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, हर एक सब्जेक्ट पे कैसे फोकस करना है, Verbal, Quants, LRDI, जीके, इनका टॉपिक वाइज क्या डिटेल सिलेबस है, एक कंप्लीट क्लैरिटी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। इसके साथ ही 2024 का हमारा फर्स्ट Live class का बैच जिसका नाम है Dream batch, वो स्टार्ट हो रहा है आपका फिफ्टींथ ऑफ December से। इस बैच में आपकी बिल्कुल पूरी preparation कराई जाएगी, बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक एक एक टॉपिक आपको कराया जाएगा, CAT एंड नॉन CAT सारे के सारे एग्जाम की तैयारी होगी। तो इस बैच की क्या डिटेल्स हैं, आप डेमो क्लास कैसे अटेंड कर सकते हो, इसके साथ ही आपके घर पे कितनी बुक्स पहुंचेगी, कितने नंबर ऑफ मॉक्स आपको मिलेंगे, नेशनल लेवल की जो टेस्ट सीरीज होगी, डाउट फोरम होगा वो कैसे काम करेगा, एंड इसके साथ ही जीडीपीआई वैट का क्या होगा। तो एक कंप्लीट प्रोसेस आपको यहाँ पे समझा दूंगा, ताकि अगर आप CAT और MBA की preparation करना चाहते हो एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से, तो इस प्लेटफॉर्म से कर पाओ। इतने सालों से इस चैनल पे हम लोग तैयारी करा रहे हैं, काफी सारे स्टूडेंट हर साल हमारे Live classes बैचेस को ज्वाइन करते हैं एंड अपने Dream MBA कॉलेज में पहुंच पाते हैं। तो इस साल का जो है फर्स्ट बैच है Dream batch, इसकी भी डिटेल्स आपको शेयर करूंगा, ताकि आपका जो Dream है 99 percentile का वो अचीव करके आप अपने Dream बी स्कूल में एडमिशन ले पाओ। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि इस पर्टिकुलर बैच से जो Dream batch है, जो भाई एक Live class का बैच आपका रहने वाला है, जिसमें आपके सेशंस होंगे, ऑनलाइन कंडक्ट होंगे जूम पे, जो आप अपने फोन से, अपने लैपटॉप से, डेस्कटॉप पे, किसी भी डिवाइस से अटेंड कर सकते हो। इस बैच में कौन-कौन से एग्जाम टारगेट करेंगे, CAT, XAT, NMAT, SNAP, CMAT, TISSNET, CET, SRCC, XGMT and इसके अलावा भी कोई और एग्जाम देना चाहते हो तो वो आप दे सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में एक प्री कंसीव नोशन होता है, सर मुझे तो सिर्फ CAT एग्जाम देना है, मुझे कोई और एग्जाम देना ही नहीं है, सर मुझे तो सिर्फ एनमैट देना है और कोई एग्जाम मैं नहीं करना चाहता। ऐसा नहीं होता है। आपका एंड गोल क्या है? आपका एंड गोल है एक टॉप MBA कॉलेज में जाना। अब उस टॉप MBA कॉलेज में आप चाहे CAT एग्जाम के थ्रू जाओ, चाहे जैट से जाओ, चाहे एनमैट से जाओ, वहां पे आप पहुंच जाओगे। इसीलिए हम रिकमेंड करते हैं कि चार से पांच एग्जाम आपको डेफिनेटली टारगेट करने चाहिए, ताकि आपके सामने बेस्ट अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हो। CAT के थ्रू अगर मैं बात करूं तो जो आपके आईएम्स हो गए, एफएमएस हो गया, एसपी जैन हो गया, वहां पे आप एडमिशन ले सकते हो। जैट के थ्रू आप XLRI Jamshedpur, XLRI Delhi, XIM Bhubaneswar, IMT ऐसे टॉप कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। एनमैट के थ्रू आप एनएमआईएमएस में एडमिशन ले सकते हो। इसके अलावा केजे सोमाया हो गया, तापमी हो गया, एक्सआईएमबी हो गया, तो इन कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। स्नैप के थ्रू आपके सामने एसआईबीएम पुणे है, एसएमएचआरडी है, जो भाई टॉप इंस्टीट्यूट है इंडिया के, वहां पे आप एडमिशन ले सकते हो। सीमैट के थ्रू भाई आपके सामने जेबीआईएमएस है, गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है, ग्रेट लेक्स गुड़गांव है, चेन्नई है, इन सब कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। देन आपके सामने टिसनेट हो गया, जो आरओआई की टर्म में एक बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है, सीईटी के थ्रू आप भाई जेबीआईएमएस हो गया या फिर महाराष्ट्र के जितने भी टॉप इंस्टीट्यूट है वहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। एसआरसीसी के थ्रू आप दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक टॉप कॉलेज है एसआरसीसी, जिसमें जीबीओ प्रोग्राम में एडमिशन मिलता है, जो आरओआई के लिए काफी स्ट्रॉन्ग है, वहाँ जा सकते हो। एक्सजीएमटी के थ्रू आप एक्सआईएमबी में एडमिशन ले सकते हो। तो आपके सामने अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है और अगर आप वन ईयर मेहनत करने के लिए तैयार हो तो आपके माइंड में कोई चैलेंज नहीं है, डेफिनेटली आप इन एग्जाम्स को क्रैक कर पाओगे। अगर मैं कैट एग्जाम की प्राइमरीली बात करूँ तो कैट एग्जाम में आपके टोटल तीन सेक्शंस होते हैं, टू आवर्स का एग्जाम होता है एंड 66 क्वेश्चंस आते हैं। Verbal के 24 क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपके चार आरसीज होते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एंड बाकी आपके सामने Verbal एबिलिटी के क्वेश्चंस होते हैं। LRDI में आपके सामने टोटल भाई चार सेट्स होते हैं, हर एक सेट में आपके फाइव क्वेश्चंस होते हैं एंड उनको आपको अटेम्प्ट करना होता है। Quants की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपके सामने अरिथमेटिक से पेपर डोमिनेंट रहता है, अरिथमेटिक के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, देन आपके अलजेब्रा आता है, उसके बाद ज्योमेट्री हो गया, देन कुछ क्वेश्चंस आप मॉडर्न मैथ्स के देखते हो, permutation combination, sequence and series, and then आपके सामने आता है नंबर सिस्टम। तो इसी ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी में आपको topics पढ़ने भी चाहिए ताकि बहुत सिस्टमैटिक तरीके से आप चीजों को कर पाओ, ठीक है। अगर मैं कैट एनालिसिस की बात करूँ, क्योंकि बच्चों के माइंड में एक डाउट होता है, सर कैट में अगर मुझे 99 percentile स्कोर करना है तो क्या मुझे पूरा पेपर करना पड़ेगा? नहीं। कैट 22 की अगर बात करें तो 198 मार्क्स का एग्जाम था, 84 मार्क्स अगर आपके आए हैं तो आप 99 परसेंटाइलर हो, मतलब आप देख सकते हो 44%, 43% पेपर करने पे भी आप 99 परसेंटाइलर बन जाते हो। अगर मैं कैट 21 की बात करूँ तो आपको 98 मार्क्स चाहिए थे out of 198, which is approximate 50% of the paper. CAT 2020 की बात करें तो 101 मार्क्स चाहिए थे out of 228, which is again 44% of the paper. CAT 2019 में 156 मार्क्स चाहिए थे out of 300, which is 52% of the paper, and CAT 2018 में 154 मार्क्स चाहिए थे, which is 51% of the paper. तो अगर आप 99 percentile एम कर रहे हो एंड आप अगर देखना चाहते हो सर कितना स्कोर चाहिए, तो एक बेंचमार्क बना लो। अगर आपने 50% पेपर करेक्ट कर दिया तो आप अपने ड्रीम कॉलेज में पहुँच जाओगे। अब अगर हम बात करें इंडिविजुअल सेक्शन वाइज, भाई क्या क्या चीजें हमें इंप्रूव करनी है, तो Quants की अगर मैं बात करूँ, काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बोलते हैं सर हमने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा तो क्या हम कर पाएँगे? The answer is absolutely yes, क्योंकि यहाँ पे जो Quants आता है ना वो अप टू टेंथ लेवल ही आता है। आप अगर देखोगे profit and loss, percentages, time and work, number system, HCF, LCM, linear equation, ये सारी चीजें आपने पढ़ी हुई हैं। बस एक बार आपको फिर से रिवाइज करनी है, सारी चीजें अच्छे से डेवलप करनी है, कॉन्सेप्ट्स को, उनकी एप्लीकेशन को सीखना है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा कि आप नहीं कर सकते, आराम से कंफर्टेबली, चाहे आपको Quants बिल्कुल नहीं आता तो भी आप आराम से पूरा का पूरा सिलेबस कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं बात करूं स्टेप वन क्या है, स्टेप वन है बिल्ड योर बेसिक। कभी भी ये गलती मत करना कि आप डे वन पे ही शॉर्टकट्स के पीछे भागने लगो, ट्रिक्स के पीछे भागने लगो। ये बच्चे बहुत मेजर मिस्टेक करते हैं कि सर हमें तो शॉर्टकट्स करा दो, ट्रिक्स करा दो, एंड उस चक्कर में वो पूरी की पूरी preparation को खराब कर लेते हैं। स्टेप टू की अगर मैं बात करूँ तो भाई उसके पहले और स्टेप वन, एक बात समझ लो कि जब तक आपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड नहीं करोगे ना और हर एक कॉन्सेप्ट पे आप सौ सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर लोगे, उसके पहले शॉर्टकट और ट्रिक करने का कोई मतलब ही नहीं है। आप सबसे पहले कॉन्सेप्ट को डेवलप करो, अंडरस्टैंडिंग बनाओ, देन उस कॉन्सेप्ट के ऊपर हंड्रेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो। जब आप हर एक टाइप के क्वेश्चन के साथ फेमिलियर हो जाओगे, उसके बाद आप शॉर्टकट्स और ट्रिक्स लगाओ ताकि आप अपनी स्पीड को बेटर कर पाओ। तो ये अप्रोच आपकी Quants में होनी चाहिए। देन आपको टॉपिक टेस्ट लगाने चाहिए टाइमर बेस, कि भाई आप देख पाओ कि इतने टाइम में आप ज्यादा क्वेश्चंस कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे। एंड देन जब आप टेस्ट का एनालिसिस करो, वहां पे डेवलप करो डिफरेंट अप्रोचेस, मतलब कोई क्वेश्चन जल्दी कैसे कर सकते थे, ऑप्शन अप्रोच से कैसे कोई क्वेश्चन हो सकता था, substitution method, elimination technique, then approximation, in method से क्या आप उसी क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये एक फोर स्टेप प्रोसेस रहता है Quants को इंप्रूव करने का। LRDI की बात करूं तो LRDI में एडवांस LRDI CAT में पूछा जाता है। अगेन अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करो, भाई डेटा को रीड कैसे करते हैं, डिफरेंट टाइप के चार्ट्स क्या होते हैं, टेबल्स की कैसे डिकोडिंग होती है। देन अगर आप गेम्स एंड टूर्नामेंट कर रहे हो तो भाई नॉकआउट टूर्नामेंट क्या होता है, राउंड रॉबिन क्या होता है, ये सब पता होना चाहिए। डेली एक हैबिट डालो, दो सेट प्रैक्टिस करने, दो सेट प्रैक्टिस करने विदाउट एनी टाइमर। आप अपना भाई 40 मिनट 50 मिनट लगा के जितना टाइम आप इन्वेस्ट कर सकते हो करो, खुद के माइंड को डेवलप होने दो, उसके बाद सॉल्यूशन देखो। जब आपका सिलेबस पूरा हो जाए, लास्ट के पांच साल के पेपर का हर एक क्वेश्चन लगाओ एंड टाइमर बेस्ड टेस्ट लगाओ ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाओ कि एग्जाम में कौन सा सेट आसान है, कौन सा मुश्किल है और आपको कौन सा अटेम्प्ट करना है। देन अगर मैं बात करूं Verbal की, काफी लोगों का ये चैलेंज होता है, सर मेरी इंग्लिश वीक है। डेफिनेटली भाई आपके पास वन ईयर का टाइम है, आराम से आप इस पूरे सब्जेक्ट पे कमांड डेवलप कर सकते हो बिल्कुल बेसिक से। अगेन आपको कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करनी है, बेसिक सीखने हैं। आपका जो CAT का Verbal सिलेबस होता है ना, उसमें आपकी वोकैबुलरी ग्रामर नहीं आता, लेकिन अगर आपकी वोकैबुलरी ग्रामर अच्छी है so that is an add on. Basics कैसे बिल्ड करने हैं, आरसी में क्या होता है, आइडिया बेस्ड आरसी क्या होता है, इन्फ्रेंस का मतलब क्या हो सकता है, इंप्लिसिट स्टेटमेंट क्या होता है, एक्सप्लिसिट स्टेटमेंट क्या होता है, ये चीज। देन आपको न्यूज़पेपर रीडिंग की हैबिट डालनी है, डेली 45 मिनट्स आप न्यूज़पेपर पढ़ो। तीन न्यूज़पेपर मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं जो आप फॉलो कर सकते हो। एक है आपके सामने हिंदू, एक है आपके सामने इंडियन एक्सप्रेस और एक है आपके सामने मिंट। ये तीनों न्यूज़पेपर में से कोई भी न्यूज़पेपर आप पढ़ सकते हो। एंड भाई इसमें जो एडिटोरियल सेक्शन होता है, जो आर्टिकल्स होते हैं, उनको रीड करना है। हर दिन की प्रैक्टिस बना लो कि डेली आप एक आरसी प्रैक्टिस करोगे ही करोगे, ताकि आपकी स्पीड भी बेटर हो पाए एंड आरसी सॉल्व करना भी आप सीख पाओ। एंड देन आप वीकली या फिर जैसे जैसे topics होते रहे टाइमर बेस्ड टेस्ट लगाते रहो, ठीक है। अब अगर ये चीज आप खुद कर सकते हो वेल एंड गुड है, नहीं तो हम आपको एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से, क्योंकि जब आप एक कोचिंग में पढ़ते हो आपके पास वो एनवायरनमेंट होता है, आपके साथ बाकी स्टूडेंट्स होते हैं, सब तैयारी कर रहे हैं, एक सुपरविजन होता है, तो प्रॉपर गाइडेंस के साथ और एक अप्रोच के साथ जब आप तैयारी करते हो तो डेफिनेटली ज्यादा रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो Dream batch जो हमारे स्टार्ट हो रहा है भाई, इस बैच में आपकी भाई लाइव क्लासेस चलेंगी every Monday, Wednesday, Friday nine to eleven PM, ठीक है। तो आज आपकी मैंने क्लास कंडक्ट करी, मैं आपको क्लास के बाद असाइनमेंट्स दूंगा, वो असाइनमेंट आप सॉल्व करोगे एंड नेक्स्ट क्लास में फिर हम उनको डिस्कस करेंगे। तो इस तरह से पूरा एक प्रोसेस रहता है। एंड देन आपको 11 बुक्स मिलेंगी जो आपके घर पे आएंगी। उसके बाद भाई आपको पूरा पूरा पोर्टल मिलेगा जहां पे आपके टॉपिक वाइज असाइनमेंट्स होंगे, आपके मॉक्स मिलेंगे। देन आपके सामने भाई डाउट फोरम होगा जिसपे आप 24/7 डाउट पोस्ट कर सकते हो, आपके पास वीडियो सॉल्यूशंस होंगे एंड जो भी आपकी लाइव क्लास कंडक्ट हो रही है उसकी रिकॉर्डिंग वहां पे अपलोड होगी, ठीक है। एंड देन आपके सामने अदर सेक्शन है जिसमें आपके भाई CAT की रिवीजन वर्कशॉप्स होंगी, हर एक एग्जाम का इंडिविजुअल प्लान कंडक्ट होगा। तो एक कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से आपकी तैयारी हम लोग कराने वाले हैं, ठीक है।
अगर मैं डिटेल में बात करूं तो जैसे कि मैंने बताया 15 December से बैच स्टार्ट होगा, थर्टीएथ ऑफ नवंबर मतलब एक साल तक आपकी क्लासेस चलती रहेंगी। आपका जो सिलेबस है वो मैं अराउंड जुलाई में कंप्लीट करा दूंगा। उसके बाद आपका भाई कांस्टेंट रिवीजन चलेगा, एडवांस वर्कशॉप चलेंगी। तो एक ही टॉपिक को आप तीन तीन चार चार बार कर लोगे, जिसके बाद आपकी कमांड बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। इस बैच में मंडे वेंसडे फ्राइडे आपकी क्लास चलेगी nine to eleven PM. First month आपकी पर हफ्ते दो क्लासेस चलेंगी ताकि आप अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड कर पाओ। थोड़ा सा प्रैक्टिस में हम लोग एक्स्ट्रा टाइम लगाएंगे। एंड हर क्लास के बाद आपको डेली असाइनमेंट्स मिलेंगे। जैसे भी कोई क्लास होगी हर क्लास के बाद आपको तीन असाइनमेंट मिलेंगे, इजी, मॉडरेट, एडवांस। इन तीनों असाइनमेंट के वीडियो सॉल्यूशंस होंगे एंड एक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से असाइनमेंट आपके सामने होंगे ताकि जो भी आपने क्लास में पढ़ा है, जो भी क्लास में आपने क्वेश्चंस करे हैं, अब वहां से आपकी डेवलप हो गई अंडरस्टैंडिंग, अब आपको अप्लाई करनी है अपनी खुद की प्रैक्टिस में। तो हर एक टॉपिक पे मैं आपको हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराने वाला हूं। तो सोच लो किस लेवल की आपकी preparation होने वाली है। और कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपके घर पे 11 बुक्स होंगी जो घर पे आएंगी, और भाई ये फिजिकल बुक्स होंगी तो आपका लर्निंग एक्सपीरियंस और ज्यादा बेटर होगा। कोई भी क्लास आपकी मिस हो गई है या फिर आप वापस देखना चाहते हो तो आराम से देख सकते हो, क्योंकि सारी की सारी क्लासेस की रिकॉर्डिंग आपके पोर्टल पे अपलोड हो जाएंगे। नेक्स्ट वन ईयर तक ये आपके पास अवेलेबल रहेगी। Twenty four seven exclusive doubt forum है जो हर एक स्टूडेंट को मिलेगा, जहां पे भाई आपके एक एक क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे। हर बच्चे का एक इंडिविजुअल पोर्टल होगा जहां पे आपके topic wise test, sectional test, full length mocks, सारी की सारी चीजें अवेलेबल होंगी, डिटेल्ड एनालिसिस होगा एंड नेशनल लेवल की टेस्ट सीरीज होगी। मेरा जो फोकस है वो CAT एग्जाम पे तो है ही, इसके साथ XAT, NMAT, SNAP, CMAT, TISSNET हर एक एग्जाम का सिलेबस आपको कराया जाएगा। XAT में डिसीजन मेकिंग हो गया, NMAT में क्रिटिकल रीजनिंग, स्नैप में Basic LR, वोकैबुलरी, ग्रामर, हर एक चीज आपको पढ़ा दी जाएगी ताकि आप सारे के सारे एग्जाम्स के लिए प्रॉपर तरीके से तैयार हो पाओ। जीडीपी वैट के वीडियोस भी आपको प्रोवाइड होंगे एंड एक कंप्लीट एक्शन प्लान 300 डेज का कि हर दिन क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन सा टॉपिक है, क्या गलतियां हो रही है, वो सभी चीजें आपकी यहाँ पे फिक्स होती चली जाएंगी। अगर मैं बुक्स की बात करूं तो इस तरह की 11 बुक्स हैं भाई जो आपके घर पे आएंगे within four to five days. जैसे आप एडमिशन हो गए आपके घर पे बुक्स आ जाएंगी। एंड अगर हम बात करें कितने नंबर ऑफ मॉक्स मिलेंगे तो ये आपका भाई पूरा पूरा पोर्टल डिटेल्स है। थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक ये पोर्टल वैलिड रहेगा जिसमें आपकी सारी रिकॉर्डिंग्स अपलोडेड रहेंगी। Then आपको topic wise test, basic, moderate, advance, sectional test, LRDI, verbal, quants के वीकली आपके करंट अफेयर के टेस्ट होंगे। एंड अगर मैं बात करूं फुल लेंथ मॉक्स की तो 30 फुल लेंथ मॉक्स CAT के, 20 स्नैप के, 15 आपके XAT के, 5 प्लस 10 then 10 NMAT के, 10 TISSNET, SRCC, CMAT, CET, XGMT, PGDBA, तो हर एक एग्जाम को भाई कराया जाएगा। एंड जितने भी मॉक्स होंगे उनका डिटेल्ड एनालिसिस आपके सामने आएगा, कौन सा क्वेश्चन आपने सही करा है, कौन सा गलत करा है, टॉपर के वीजा वीजा आप कहां स्टैंड करते हो, आपका वीक एरिया क्या है, पूरा पूरा एआई पावर्ड है भाई, आपको खुद बताएगा भाई ये क्वेश्चंस आप गलत करो, इनके और एडिशनल प्रैक्टिस करो। तो ये सब चीजें आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगी एंड हर एक मॉक का डिटेल्ड सॉल्यूशन भी आपके सामने प्रोवाइड होगा। तो ये भाई पूरा पूरा पोर्टल है कंप्लीट, मैंने आपको फीचर्स बता दिए जो आपको मिलेंगे, ठीक है।
एंड अगर मैं आपसे इस बैच के फीस की बात करूं भाई, जिसमें आपकी सारी की सारी लाइव क्लासेस, आपके फिजिकल बुक्स, आपके पूरे के पूरे रिकॉर्डिंग्स, डाउट फोरम, आपको all over India national level test series, CAT and non CAT का पूरा का पूरा सिलेबस, उनके एक्शन प्लान, सब कुछ आपको प्रोवाइड होगा। उसका फीस है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। लेकिन भाई थर्टियथ ऑफ नवंबर तक हमने अर्ली बर्ड डिस्काउंट रन किया हुआ है फॉर द फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट, जिसमें भाई आपको जो लास्ट ईयर हमारे बैच की फीस थी उसी फीस पे आपको एडमिशन मिल जाएगा, वो है twenty seven thousand five hundred. इसमें आपके हर एक चीज इंक्लूडेड है, कैट एंड सारे के सारे नॉन कैट एग्जाम। इसके अलावा आपको और कुछ नहीं करना, हर एक चीज हम आपको प्रोवाइड करेंगे, from the classes to books to recording to mock test to analysis, ताकि कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव preparation आपकी हो पाए। एंड अगर मैं बात करूं एक्शन प्लान की, किस तरह से आपका पूरा सिलेबस होगा, तो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से बैच स्टार्ट होगा, थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक पूरा सिलेबस बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक आपको क्लास में करा दिया जाएगा। एंड जितने भी topics आएंगे आप, आप उनको अपने बुक से भी सॉल्व करोगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी लगाओगे, तो उसके बाद आपका एक कमांड डेवलप हो जाएगा। अगस्त एंड सितंबर में आपका रिवीजन चलेगा एंड अक्टूबर नवंबर में आपकी कैट की एडवांस वर्कशॉप होगी। तो आप देखो, एक बार आपने यहाँ टॉपिक करा, दो बार आपने बुक से करा, थर्ड टाइम आपने टॉपिक वाइज टेस्ट करा, फोर्थ टाइम आपने रिवीजन में करा, फिफ्थ टाइम आपने कैट एडवांस वर्कशॉप में करा। तो एक एक टॉपिक जब आप चार से पांच बार कर लोगे तो डेफिनेटली आप खुद ही सोचो ऑटोमेटिकली आपका इंप्रूवमेंट आ जाएगा। दिसंबर से फरवरी तक तो आईएफटी आपका लास्ट ईयर स्क्रैप हो चुका था, नेक्स्ट ईयर क्या गाइडलाइन है कि उसके बाद ही हमें पता चलेगा। लेकिन जितने भी अदर एग्जाम्स है, XAT, SNAP, NMAT, CMAT, CET, TISSNET, SRCC, इन सबके एग्जाम्स को आप अपीयर करोगे। फरवरी मार्च में आप जीडीपीआई वैट के वीडियोस को देखोगे एंड अपने फाइनल स्टेप को भी कंप्लीट कर लोगे। प्रोसेस एंड सीक्रेट बहुत सिंपल है, बिल्ड योर कॉन्सेप्ट। सबसे पहला concept building, then practice, then speed building. तो हर एक, हर एक कॉन्सेप्ट में आपको बिल्कुल बेसिक से कराऊंगा, देन आपको हर एक टॉपिक पर हंड्रेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा, देन आपकी स्पीड बिल्डिंग होगी जिसमें आप टॉपिक वाइज टेस्ट करोगे, टाइमर बेस्ड टेस्ट करोगे, देन आपका मॉक्स एंड एनालिसिस होगा, एंड देन हर एक एग्जाम का कंप्लीट प्लान आपके सामने होगा, ताकि जो भी एग्जाम आप टारगेट कर रहे हो उसका सिस्टमैटिक रिवीजन करके उसके मॉक्स लगा के उस एग्जाम के लिए फुली रेडी हो पाओ। सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो Quants में आपके पांच मॉड्यूल्स रहते हैं, arithmetic, number system, geometry, algebra, modern maths. इन सबके भाई सब topics मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, आप देख सकते हो। ये सारे topics आपको पढ़ने हैं। अगर हम बात करें Verbal की, तो कैट एग्जाम में आपका verbal ability, reading comprehension and critical reasoning, ये तीन मॉड्यूल्स पूछे जाते हैं। वोकैबुलरी एंड ग्रामर जो है वो आपके नॉन कैट एग्जाम्स के लिए, जैसे कि XAT, CMAT, NMAT, SNAP, उन सब में इन दोनों मॉड्यूल्स का इंपॉर्टेंट चीजें रहती है। लेकिन आपको हम ये पांचों मॉड्यूल्स पढ़ाएंगे ताकि हर एक एग्जाम के लिए आप रेडी हो पाओ। सिमिलरली अगर मैं LRDI की बात करूं तो कैट में आपका advance LR and data interpretation, ये दो चीजें पूछी जाती है, बट नॉन कैट एग्जाम्स में basic LR and abstract reasoning भी आता है। क्योंकि हम आपको चारों मॉड्यूल्स करा देंगे तो ऑटोमेटिकली आप एक बेटर पोजीशन में होंगे सारे के सारे एग्जाम्स को टैकल करने के लिए। देन आपके सामने जनरल नॉलेज में हम लोग पढ़ाएंगे। जनरल नॉलेज कैट में आपसे नहीं पूछा जाता है, लेकिन कुछ एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे जैट हो गया, जैसे सीमैट हो गया, जैसे टिसनेट हो गया। तो इन एग्जाम्स को अगर आप क्रैक करना चाहते हो तो जीके में आपका static GK, current GK and Business Awareness, तीनों चीजें आपको करा दी जाएगी ताकि बहुत सिस्टमैटिक तरीके से आप चीजों को सीख पाओ। तो स्ट्रेटजी बहुत क्लियर है, सिंपल है।
एक एक चीज आपकी पहले बेसिक से होगी, हर एक टॉपिक आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी से कराया जाएगा, ट्रिक्स सिखाई जाएंगी, जब आपका टॉपिक पे कमांड बन जाएगी उसके बाद क्या बेटर तरीके हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के वो सिखाए जाएंगे, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस क्या क्या करने हैं, किस टाइप से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था वो आप सीखोगे। Then आपके एडवांस वर्कशॉप्स होंगे जिसमें हर एक एग्जाम ओरिएंटेड जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं वो सिखाए जाएंगे। उसमें हमारा फोकस रहता है कि आप स्पीड बढ़ा पाओ एंड एक्यूरेसी को इंप्रूव कर पाओ। Then आपका इवैल्यूएशन, क्योंकि हर एक बच्चे का इंडिविजुअल पोर्टल होगा तो वहां पे आपके सारे के सारे टॉपिक वाइज टेस्ट, क्या परफॉर्मेंस है, मॉक में कैसे कर रहे हो, पूरे बैच में आप कहां स्टैंड करते हो, ऑल ओवर इंडिया कहां स्टैंड करते हो, ताकि एक राइट स्ट्रेटजी आपकी बन पाए अपने एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए। तो ये भाई हमारा पूरा सिस्टम रहने वाला है। कौन कौन फैकल्टीज अगर मैं बात करूं तो मैं Quants, LRDI, जीके मैं आपको खुद पढ़ाने वाला हूं। मेरा खुद MBA एक्सेलरेट जमशेदपुर से है एंड भाई CAT एंड सैट जैसे एग्जाम्स में काफी सालों से अपीयर कर रहा हूं एंड स्टूडेंट्स काफी ज्यादा मैं हमारे चैनल को देखते हैं, आप देख सकते हो बहुत सारी ऐसी वीडियोस है Quants की, एलआर की, जिस पर भाई लाखों में व्यूज है, बच्चों ने पढ़ा है उसके बाद अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंचे। तो मैं आपको पूरा पूरा quants, logical reasoning, data interpretation and GK कराऊंगा। एंड अनुभव सर जिनके Verbal की वीडियोस बहुत ज्यादा पॉपुलर है चैनल के ऊपर, आप देखोगे तो वोकैब से लेके आरसीज काफी अच्छे तरीके से उन्होंने कराया हुआ है। तो भाई वो सारे आपको पूरा का पूरा Anubhav sir English section handle करने वाले हैं। अगर आपको डेमो क्लास देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको डेमो क्लास का लिंक दे दिया है, आप आराम से जाओ, देखो, समझो। इस तरह का क्लासरूम रहता है जहां पे टीचर आपको यहाँ पे लाइव दिखता है, ये आपका व्हाइट बोर्ड होता है जहां पे आप पढ़ाई करते हो एंड लाइव चैट का ऑप्शन होता है कि क्लास के अंदर ही अपने सारे डाउट्स क्लियर करते चले जाओ। तो चाहे आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, चाहे आप कॉलेज के स्टूडेंट हो, गैप ईयर ले रहे हो, आप सबके लिए क्लासेस काफी ज्यादा फ्रूटफुल है क्योंकि प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा हाई है, कहीं टाइम वेस्ट नहीं होता ट्रैवल करने में एंड एक फोकस के साथ, क्योंकि ऑफिस के बाद आपकी क्योंकि क्लासेस नाइन टू इलेवन है, कॉलेज के बाद, ऑफिस के बाद जो टाइम आप जनरली वेस्ट कर देते हो वहां पे आपकी पढ़ाई होगी। तो एक बहुत ही सिस्टमेटिक अप्रोच से आप अपनी चीजों को कर पाओगे। हर बच्चे को एक CAT का एक्शन प्लान मिलता है, भाई किस तरह से पढ़ना है, हर दिन कौन सा टॉपिक होगा, क्या सब्जेक्ट होगा, कौन सा असाइनमेंट करना है, कौन सा टेस्ट है, ताकि आप एक डायरेक्शन के साथ करो। तो अगर आप मुझे एक कमिटमेंट देते हो, सर मैं मेहनत करने के लिए तैयार हूं, मेरी मेहनत में कोई कमी नहीं होगी, तो भाई आप ये एश्योर रह सकते हो कि इस प्लेटफॉर्म से आप अपने Dream MBA कॉलेजेस को कन्वर्ट कर पाओगे। और यही रीजन है इतने सालों से हमारे स्टूडेंट्स भाई बहुत अच्छे तरीके से एग्जाम्स क्रैक कर रहे हैं। हाउएवर मैं ये मानता हूं कि कोचिंग का जो रोल होता है उसके साथ साथ आप अपनी कितनी डेडिकेशन लगा रहे हो वो भी इंपॉर्टेंट है। कंबाइंड एफर्ट जब होगा ना तभी रिजल्ट आएगा। अगर मैं आपको पढ़ाता जा रहा हूं भाई, लेकिन आप ना कोई टेस्ट सॉल्व कर रहे हो, ना कोई असाइनमेंट कर रहे हो, तो आप खुद ही सोचो रिजल्ट नहीं आ पाएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं अगर आप कोचिंग के साथ अपनी डेडिकेशन को इसमें मर्ज कर दो तो आप एक Dream MBA कॉलेज से बहुत ज्यादा दूर नहीं हो। और यही रीजन अगर आप CAT के रिजल्ट देखोगे पूरी कंट्री में one of the best result हमारे यहां से निकल रहे हैं। 99.92 percentile Aditya Garg, 99.80 Jaideep, then 99.66 Rudra Pratap Singh, 99.47 Siddharth, 99.29 Sunishta, 99.13 Suhail, 99.03 Nandita, 99.0 Kevin, 99.32 Vijay. तो इस तरह के रिजल्ट्स स्टूडेंट्स के समय आ रहे हैं। अगर आप देखोगे और भी इसी तरह के रिजल्ट्स है जो हर साल स्टूडेंट अचीव कर पा रहे हैं, अपने Dream MBA कॉलेजेस में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह का रिजल्ट अगर आप भी लाना चाहते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी प्रोफाइल कैसी है, क्योंकि एक बार आपने एंट्रेंस में अच्छा स्कोर कर लिया तो एक Dream MBA कॉलेज आपका वेट कर रहा होगा। ना सिर्फ CAT, अगर आप अदर एंट्रेंसेस में देखोगे तो ऐसे रिजल्ट्स हर साल आ रहे हैं। जैट में 99.50, 99.16, 99.69, 99.65, 99.19, 98.7 इस तरह के रिजल्ट्स आए हैं। देन अगर आप देखोगे जैट के टॉपर्स काफी सारे जिन्होंने एक्सलराई जमशेदपुर, एक्सलराई दिल्ली जैसे कॉलेजेस को कन्वर्ट किया है। स्नैप के ऑल इंडिया टॉपर्स आपके सामने 99.91, 99.76, 99.66 इस तरह के स्कोर्स बच्चों ने अचीव करे हैं, जिसके बाद वो S I B M Pune, S M H R D जो भी टॉप इंस्टीट्यूट है उसमें वो पढ़ पा रहे हैं। स्नैप के बाद अगर मैं बात करूं एनमैट में, तो एनमैट में 230 प्लस एक बहुत अच्छा स्कोर माना जाता है, लेकिन जब स्टूडेंट मेहनत करते हैं तो इस तरह के रिजल्ट आते हैं। निलंजन 274, मृदुल 269, 263, 259, 255 इस तरह के रिजल्ट्स आपके सामने है, ठीक है। देन अगर इसके बाद हम देखें तो ये सारे के सारे स्कोर्स बच्चों के अचीव हुए हुए हैं। एंड अगर आप भी मेहनत करते हो, वन ईयर डिवोट करते हो, तैयारी करते हो, तो डेफिनेटली आप भी इसी तरह के स्कोर्स को अचीव कर पाओगे। देन टिस की अगर मैं बात करूं तो टिस में 65 से 70 एक बहुत ही अमेजिंग स्कोर माना जाता है। एंड स्टूडेंट्स के यहाँ पे 77, 76, 75, 72, 70 इस तरह का स्कोर्स अचीव हुआ है, ठीक है। देन आईएफटी में बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं जिन्होंने भाई अपने आईएफटी एग्जाम को क्रैक किया था जब तक आईएफटी एग्जाम कंडक्ट होता था। अब आईएफटी CAT के थ्रू एडमिशन लेने लगा है। सीमैट में ऑल इंडिया रैंक 3 99.99 percentile इस बच्चे का आया, जीत मुखर्जी, एंड इसने अपना MBA जेबीआईएमएस से किया है। तो इस तरह के कॉलेजेस को बच्चे कन्वर्ट कर रहे हैं 99.94, 99.81, 99.79, 99.74 और इस तरह के रिजल्ट्स आप भी अचीव कर सकते हो अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो, आप मेहनत करने के लिए तैयार बैठे हो। एमएससीटी में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, एक्स जीएमटी में 99 परसेंटाइल है। तो कहने का मतलब ये है क्योंकि हमारा फोकस हर एक एग्जाम में है और आप मेहनत भी कर रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपका कोई भी एग्जाम क्रैक ना हो। अगर आप तैयारी करते हो, आपका एफर्ट है, सारी क्लासेस लगाते हो, असाइनमेंट सॉल्व करते हो, तो डेफिनेटली आप भाई बहुत अच्छे एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करके अपने Dream MBA कॉलेजेस में जा सकते हो। तो अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो Dream batch, तो भाई बैच स्टार्ट हो रहा है फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से। आप अभी से अपनी सीट रिजर्व करके अर्ली बर्ड डिस्काउंट का अवेल कर सकते हो, उसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, Studybuzz dot co dot in. कोई और क्वेश्चन है, query है, तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five. And इसके अलावा कुछ और पूछना चाहते हो, जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर देना। डेमो लेक्चर देखना है तो भाई नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में डेमो दे रखा है, अदरवाइज आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो। तो भाई अगर आप एक सीरियस CAT MBA एस्पिरेंट हो तो हमारा मोटो हमेशा याद रखना that we are not going to accept defeat until we compete. तो अगर आप इस जर्नी में आगे आना चाहते हो, एक बहुत ही सिंसियर तरीके से तैयारी करना चाहते हो, तो I welcome you all to join the dream batch. Thank you so much, take care.